गुर्बर्निंग तोडेश वी लगेंग कंटिनुई विद देटलेशन दरीजो 6.6 तो 6.6 में आप डिवाइड करना सीख रहे हैं इसमें किसी भी सवाल को डिवाइड करने के लिए बहुत सिंपल तरीका है आप लॉंग डिविजन से भी कर सकते हैं या फेक्टराइड जो आ that is if the 5 cost of 5x books is rupees 10x square plus 20x the cost of 1 book equals to get 10x square plus 20x divided by 5x दोनों में से 5x common आ गया इसमें से होगया 5 to 2x to 2x plus 4 upon 5x इदोनों कट गया आपका answer आ गया बच्चे rupees 2x plus 4 that is very simple यसी तरस question number 6 भी है rectangle का area दिया हुआ है बच्चे एक side दिया हुआ है तो दूसरा side निकालना है आप divide करके easily निकाल सकते हो question number आप 5, 6 पे आईए 6 में देखे different type of questions दिये हैं just you have to divide जैसे question number 6 का आप आप ले सकते हैं बच्चे लोग 6 का आप 5 या 6 ले लिजे 6 ले लिजे आप लोग चलिए तो 6 में दिया है divide m and bracket में 14 m minus 63 फिर दिया है 4 n minus 20 by by means नीचे आ जाएगा 14 2 m minus 9 ठीक है बच्चे लोग तो ये क्या करोगे अब आप mn तो है ही इसमें देखे साथ दूना 14 साथ नमा 33 इसमें से 7 common आ गया m minus 9 2 m minus 9 बच्चे इसमें से 4 common आ गया तो ये बच्च गया n minus 5 ठीक है अब आप आउन क्या हो गया बच्चे 14 2 m minus 9 2 m minus 9 कट गया 7 2 जाब 14 कट गया 2 से ये कट गया यूर एंसर इस 2 m n ब्रैकेट में n minus 5 यूर एंसर इस सिंपल यूर आसानी से बन गया यूर आप टू की फ्यक्टर करके उसको निकाल लेना है इसी में जैसे question number बेटर दिया हुआ है question number 8 देखो 8 में क्या दिया हुआ है x square प्लस y x y square प्लस 3y z square प्लस x z by x y z x plus y पेटर फिर से देखिए इंदोनों में से x common आगया x आगया common तो क्या बचा एक्स प्लस y इन दोनों में से y common आगया तो y तो y plus 3y इन दोनों में से z common आगया बच्चे तो z common आगया तो z plus x upon x y z x plus y x plus y x plus y कैटके x x y से y z से z your answer is y plus 3y into z plus x बहुत simple होता है आपको just क्या करना है factorize करना है factorize करना पीछे सीखा हुआ है आपने common ले सकते हो जैसे भी आपका सवाल बनके सामने हो जाएगा इसी में जैसे question number seven पाइए seven में बच्चे आप लोग ले सकते हैं जैठी की question number four seven का four देखिए इसमें दिया हुआ है बच्चे लोग आपको seven का four that is the twelve y square z y square plus fifteen y plus 56 by three y z y plus seven ठीक है बच्चे कोई दिक्कत नहीं है इसमें क्या करेंगे आप इसको पहले three से 12 कट गया four y से square कट गया z से z कट गया क्या बच्चे बच्चे four y four y ये y square plus इसको लिख सकते है y square 56 लाना है plus eight y plus seven y eight seven जा 56 plus 56 upon y plus seven ये क्या हो गया बच्चे four y ये फिर हो गया इन दोनों में से y common आ गया y plus eight इन दोनों में से seven common आ गया तो y plus eight upon y plus seven ठीक है तो ये हो गया बच्चे four y y plus seven y plus eight upon y plus seven y plus seven y plus seven कट गया your answer is four y y plus eight so that's a very simple you can do अब बहुत ही simple है factorize करना है divide करना है जिस किसी में कोई problem आगी फिर इसको उन्रों share कर लेंगे but you have to complete that आपको सारे सवाल बनाने जिस किसी में समस्या आएगी we will there I am a map को help कर दूंगा your homework is you have to complete six point six four two seven homework is six point six four two seven question बनाना है बच्चे और आप लोग सारा का सारा बना सकते हैं और hoping आप लोग पूरा बनाएंगे जहां कहीं भी डॉट होगा आप मुझे WhatsApp पर करें हम उसको instantly solve करने के कोशिस करेंगे instantly यह नहीं कि आप जैसे ही देंगे तभी आपको solution मिल जाएगा यह जैसे मैं उसको देखूंगा उसके बाद मैं आपको solution दे दूँगा thank you have a nice day thank you